मुरे रामा ओ मुरे रामा ओ भोले जो गिया हो रा तो हर द्वाज की सुन कहानी माता पिता पुत्र ज्यानी आली ज्यानी रहली घर वई में पतो नारी नारी नहीं बीर है बारती अवो तन के लिए दय दिया तन अपना ज्छूमिके नारी की भामना को जिगर में लिए जीवन अपना बनाया चरन चूमिके नारी का दर जानर से भी उचा रहा ग्यान सिखलाईं चारों तरप घूमिके नारी से हारे नाराएण दई के बचान ज्यान तू फानी होता नहीं सुमके हाँ भया एक बात मेरी सजनी गठिया लो चुनरिया में तो एक बात मेरी सजनी गठिया लो चुनरिया में बिना पैसा कभी की जैबू बिना मोल कभी की जैबू एह माया की बजरिया में तो चंचल चपला चमके अब लाकी अचरिया में चंचल चपला चमके अब लाकी अचरिया में गम गम गे दवा गम के गुलसन की की अचरिया में ए भईया कई दिना कभूखा बाबा एक उजारी था घूमते गईले जहां गाउ एक भारी था गई बाबा जी कोई वेद नहीं पाया है घूम के चारों तरफे आवाज एक लगाया गई चार दिन से भठी जल रही मेरी भईया लकडी डालो इसमें देर न करो भईया ओ महात्मा सुबह से संजा तक चार चक कर उस छेत्र में लगाया कि भठी जल रही मेरी चार दिना से कोई लकडी डाल दो लकिन कोई बास समझा नहीं कोई पागल समझता है वह मुर्खा नगरिया में कोई पागल समझता है वह मुर्खा नगरिया में कोई पागल समझता है वह मुर्खा नगरिया में साम हो गई सुर्जेस्त हो गया कोई नहीं समझ पाईश कि ये महातमाया लोग सोचन कोई पागल घूम रहा कि दर्वाजा लोगों ने बंद कर लिया सुने वाले मित्र जरा समझें इस बात के लिए हाए सहनाई बाजी बदला सिल्सिला दूलन धरम करम धर्मा करतब सचाई बिलानाई वादी बदला दिल्सिला पूरे परिवार में हरत द्वाज में उसी गाउं में एक दुलहन ग्यानवान रही अपने सास ससुर के भोजन कराई के अपने दुलहा के भोजन कराई के आपने हिस्सा भोजन चूला पर रखे कितने में महात्मा पहुँचे कराई भठी जलता कोई लकडी डाल दू थो दुलहन बुलावता अरे देखताई दुलहनी आगयल पहिचान बाबा से कहाई लग मधुरी जबान बाबा यावा बाबा यावा बैठा हमरे मतान बाबा यावा बैठा हमरे मतान बाबा यावा बैठा हमरे मतान मजे मजे बोलाई लागेन बाबा यावा बैठी यलता लकडी डाल दुलहनिया अरे बतिया न समझे कोई न जवान ग्यानी दुलहनिया तु रत गई लेका ओ दुलहन जान गई बाबा सुर्जेस्त हो गई समय आठ वजिकबा बाबा के बैठावता उस दुलहन के ससूर सास दुलहा नाराज हो थें लेकिन बोलत नहीं हैं कि देखो मेरी पतोहु का करती है तो गुजरिया बोली हाई बाबा से गुजरिया बोली हाई बाबा से जट दे बाबा के असनवाल गवलिन जट दे बाबा के असनवाल गवलिन जट दे गुजरिया असनवाल गवलिन जरते जल्दी में भोजनवाल गवलिन जरत दाल भात रोटी सबजी सब विचारी लई आएकर रखता ओकर दुलहा ओकर सास असुर नाराज हो थे इनकी चीन पहिचान नहीं पूरा छेतर पूरा गाउं नहीं खिलाएस लेकिन मेरी पतोहु पता नहीं पर नहीं बरदास भव बाबा के जब भोजन खिलावता जरत जरत लई आएके अरे नजरिया देखाई हाई बाबा के नजरिया पक危के नजरिया जरिया देखाई हाई नरी पतोहा के नजरिया ने नजरिया बाबा भोजन सुरू कर दिया जब दुचार कवर खाए तक कहें दुलही ने एक ठी बात अबर हमके बताई दिया ओकर साथ ससुर ओकर दुलहा बड़े ध्यान से बात सुनत हैं समझे फैन कि मेरी पतोहु क्या कर रही है बाबा जब चार पांच कवर खाए पानी पिये कहें दुलही ने एक बात बताई दिया दुलही ने कहें का बाबा बाबा कहें बासी की ताजा भोजना नार कहें दुलहन इक खाना बासी या की ताजा नार कहाएं बाबा का पूछत है बाबा कहाएं ताजा की बासी भोजनवाँ नार कहाएं बासी हुआ इमान ले कहनवाँ ओ करसा ससुर बड़ा नराज होता हैं दुलहा भी बहुत नाराज होता कि वज जरत जरत खाना खाय रहा है महातमा मेरी अवरत भी पगलाई है ताजा भोजन के बासी बताव अता बात का आया लेकिन बाब कहा बेटे से बेटा बोलो नो देखो इसका आखिर में अंत का बोलत कायंत निकरत कहना भी बाद अरे मुखारिया पेखै हाई बाबा बाबा का दुलाहिन मुह देख रही है अब देखते देखते बाबा कहें दुलाहिन एक बात हमके और बता देख चार छक और फिर खाये पानी पिया दुलाहिन एक बात हमके बताई देख कहें का बाबा बाबा पूचे थैं केतनी उमर दुलाहिन दे तुना बतायो केतनी उमर दुलाहिन तब तो अदुलहिनी के सास असुर बहुत नाराज होता है ओ करदुलहा भी नाराज होता कि खाना खाएं एक दाइबासी और ताजा पूँछें अब उमर देखः थैं उमर पूँछःत थैं का बाता दुलहा ओकर कहा तो दुलहिनी के मालूम होता है साधु महात्मान नहो इकोई ढोंगी है इकोई ढोंगी पंडित है बाब बोला नहीं बेटा देखो अंत में होता का है बाबा पूछे था कितनी उमर वाद लहिन तो हार तम मजे मजे बोले लागी बारी बाहू आरिया अरे मजे मजे बोले लागी बाहू आरिया छे साल कर होई गई बाबा हमर रहू मरी आ छे साल कर नावए सुनते तो दुलहाओ कर लाग उठे बैठे ये बाप रे बाप ये महातमा कोई जादू कर दिया है मेरी यवरत बीच पचीस साल से कम उमर नहीं नहीं तो छे साल बता हुआ था बाप रे बाप महातमा फिर खाता हैं खाना दुलहीन से पूछें कितनी उमर बाप कहें बाबा छा साल को उमर बाप अरे बैठा बा महारे के दुलहारी सी आई रे के तनी उमरा दुलहीन अरे बाप रे बाप छे साल को उमर सुनते दुलहा उकर गरंबा फिर दुछार को और खायन महातमा कहें दुलहीन एक बात आई रे कहें का बाबा अब दुलहा का उमर अपने साही समझावा अपने सा ससुर को उमर बताओ अदुलहा बैठा गरंबा लेकिन बापरों का ता बेटा बोलो कुछ देखो अंत में का होता है अब बाबा सुने वाले मित्रेत नहीं नहीं तो दुलहीन कहत का हैं तीन महीना का दुला हमार बाबा हम देई बतायो के तनी उमर अपने आपन उमर छो साल के अपने दुलहा को मर तीन महीना का तब दुलहा कहत अपने बाब से कि पिता जी अब हम मार ब बाब बोला नहीं बेटा पूरी बात समझो आखिर होता का है ठेक है महातमा कहत हैं तो हार उमर छो साल के तोहरे दुलहा को मर तीन महीना का पने साथ ससुर को उमर बता हुआ तो दुलहीन कहत हैं कि पनर दिन का सासु बाबा माना हमरी बतिया अरे पनर दिन का हमार सासु बाबा माना हमरी बतिया असा सुरू जना मना ही लियले लियदर रतिया इतना सुनता इतब बिटवा कहता दुलहीनी के दुलहा कहता काका पिता जी अब हम न मानब जरूर मारब उठा माराई बदे जब चल देश खिसी आएक माराई बदे एतने महतमा पानी पीक चल दिया पहुच के घरे में लगा माराई मार के दस बजे रात घरे से निकारता मार के घरे से निकारता तब दुलहीन बड़ा दुखित होई के रोह था बुढ़वा बाप बोला मारो न बेटा न घर से निकारो इसके वापस बैठाए लो पूछो आखिर बात ऐसन भय काही थोड़ी दुरिया मार के पहुचाए के फिर पकड़ लई आए दुलहा घरे में पूछा था दुलहीन रोह था कि यही बात आप पहले पूछ लहे होते हैं मारें हमके हमार पूरी सरीर कांपाता डर के मारें आप मार के तव हमसे पूछत हैं मर्द बोला कि आखिर तनी बात ऐसन भय काही ताजा खाना के तईबासी काहे बताए का बाता आपन उमर छस साल बताए हमार उमर तीन महीना बताए हमारे माता का उमर पंदर दिना बताए हमारे बाप के कहत है पैदाई नहीं भय नहीं इसन भग काहे तब दुलहें रोता बड़ा दुखित होई के रोता मधूरी जबानिया से बोले बारी धनिया काहे रिसिया आई गई ले बलमूं काहे रिसिया आई गई ले बलमूं हमसे होई गे कवन कसूर हो काहे रिसिया आई गई ले बलमूं काहे रिसिया गई ले बलमूं दुलहा बोला कि पूरा गउन नहीं जब उस महात्मा के पूछा तुमने के वो खिलाई के वो ऐसी बात की तुलहा रोई कि कहा था कि गवना का तो हरे कोई भेद न जानी गवना का तो हरे कोई मरम न जानी ओतरहलिन महातिमा सुनय सली ब्रह्म ग्यानी काहे रिसिया गई ले बलमूं समझे नहीं बतिया जरूर हो काहे रिसिया आई गई ले बलमूं जानी बतिया जरूर हो काहे रिसिया गई ले बलमूं समझे नहीं बतिया जरूर हो काहे रिसिया गई ले बलमूं दुलहा बोला ठीक है ब्रह्म ग्यानी थे यह बात सच है लेकिन खाना ताजा रहा तो तुम बासी क्यों कहा मर्द बोले सुनिले हमरी गुजरिया और खाना रहा ताजा बासी कस कैलियो जी करिया दुलहिन कहे आप तो बतिया इन समझे इबासी ताजा का सवाल इसलिए बतावा कि जबसे हम आप के हिया साधी भई आए और तबसे अब आप एकव पैसा कमाई नहीं कर रहे हो न एक वप हुआ या नाज पैदा कर रहे हो न कहीं से कमाई न धमाई न या नाज न पानी इससब बाबा क कमाई या यह बदे हम बतावा कि बासी या यही बद्य सया हम कहली बतिया लेकिन समझन हम के मार ला गया दिरतिया काहरी सी आई गई ले बलमू भगती न समझे बर पूल हो काहरी सी आई गई ले बलमू भगती न समझे बर पूल हो काहरी सी आई गया बलमू आप समझे नहीं जब से आप कहीं आये और तब से बाबा कमाई या जब तक बाबा कमाई ही तब तक बाबा कमाई बासी बाद जब तू कमाई लग बै यही जगहें पर आउरत ग्यान देता ग्यान कहा थी न ग्यान के खतम करने की बाद जैसे बत्ती जल थते अधेरा हट जा थ वो इससे जब ग्यान मिले थते अग्यान हट जा थ आउरत ग्यान देश के आप पहचान करिये तो मर्द बड़ा निदर्द तहा उबोला के अच्छा मान लहियां तक बास सही बाद उमर वाली बाद बताओ तू अपने के छह साल हमके तीन महीना माता पंदर दिना अब पिता पैदे नहीं तो आउरत हसी के बाद बारे स्वामी जी समझ लई हो बात अरे मधूरी जबानिया से बोले दूलहनिया सुनिला सजनवातनी बतिया रे हमा सुनिला सजनवातनी बतिया हो हमा मर्द बोला कि अपने के छह साल का ही बताओ अरे चड़ली जवानिया में कैलू नखी अलिया गोरी चड़ली जवानिया में कैलू नखी अलिया गोरी अरे बीस बाई साल काई बाट यू मरनी तुहार अरे मधूरी जवानिया से बोले बारी धनिया हो रामा मधूरी जवानिया से बोले बारी धनिया हो रामा सुनी ले के दुनहा राजा बत्या वे अमार अरे सुनी ले बलम आतनी बत्या हो रामार शाय साल हम के लिए हो गई ले गियनवा राजा अरे आतमा परमातमा से जब भाईली दीदार आतमा परमातमा से जब हो गई दीदार बीच बाईस साल के हमार उमर बाई लेकिन छस साल हमके ग्यान ले होई गे जब सत्गुरू से ग्यान मिला तब प्रभू परमातमा का पहचान मिला तब हम सोचा कि दुनिया में हम अब पैदा भई अरे तीनी महतो हो उकेली है भगियान वा बाला अरे संहत बिना तु भूली गईला दीदार संहत बिना भूली गईला दीदार संहत नहीं पाये संहत नहीं कि है एक घरी आधी घरी आधे में कछुआध तुलसी संहत साध की कटत कोटी अपराद अपन रदीना भूला जी के लिए भगियान वा अपरे तवा मेरा ही है राए बहुत समुझावा बाबा न लिया गियन वा उनकी जीवन आएक दम हो गई ली बेकार अरे गुले सन में खिले गुला जार मीतवा भगती भामाना का जागीत पहार मीतवा नारी से अनर नर से नाराएन कहाई तपिया गरीवन का करई से वकाई अरे खाली नहीं रही आई भंडा अरे लिखते राम सुमेल दुफानी सच्चा गुरू में नहीं बाब्याई मानी शहनाई बाजी बदला सिल्सिला अरे राम का लाज गावत आई गाई बुढाई शहनाई बाजी बदला सिल्सिला अरे लिखते राम सुमेल दुफानी सच्चा गुरू में बाजी बदला सिल्सिला बदला सिल्सिला गुरू में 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 बदल